हेलो एवरीवन, आज हम लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए कुछ बहुत खास, कुछ ऐसा जिसका आपको लंबे समय से इंतजार था, कुछ ऐसा जिसको लेकर के आप लंबे समय से हमें रिपीटेड रिक्वेस्ट कर रहे थे। जी हां, सही पहचाना आपने, हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं IDT के रिविजनरी लेक्चर्स। इन रिविजनरी लेक्चर्स को लेकर के मैं आपको कुछ बातें टू स्टार्ट विद क्लियर कर देना चाहता हूं। नंबर वन, इन रिविजनरी लेक्चर्स का बेनिफिट कौन स्टूडेंट ले सकते हैं? तो ये रिविजनरी लेक्चर्स हमने डिजाइन किए हैं primarily for CA final level student जो कि मई 2023 के एग्जामिनेशन में अपीयर होने वाले हैं। CA FINAL के वो स्टूडेंट जो IDT का सब्जेक्ट अपना पूरा एक बार स्टडी कर चुके हैं और अब अपना रिवीजन के प्रोसेस में है, ये रिविजनरी लेक्चर्स उनकी रिवीजन को जो होगा वो फैसिलिटेट करेंगे और एक सब्सटेंशियल वैल्यू एडिशन जो होगा वो करेंगे। वैसे हमने ये डिजाइन किया है primarily for CA final student, but अगर आप सीएस या सीडब्ल्यूए कर रहे हैं तो भी आप लोगों को इन लेक्चर्स से जो होगा वो काफी बेनिफिट मिलेगा। इन लेक्चर्स को बनाने में हमने काफी स्पेशल एफर्ट्स किए हैं और वो आपको जो होगा, खैर जब आप लेक्चर्स को सुनेंगे तो हमारे प्रयास वो जो होंगे उन लेक्चर्स में आपको नजर आएंगे and we are quite hopeful कि हम आपके लिए जो होगा वो substantial value addition in lectures के थ्रू जो होगा वो क्रिएट कर पाएंगे। दूसरी बात आती है इन रिविजनरी लेक्चर्स में टॉपिक क्या कवर किए जाएंगे। सो इन रिविजनरी लेक्चर्स में हम आपके साथ important and significant topic cover करेंगे। डेफिनेटली हर टॉपिक हम कवर नहीं करेंगे, बट हमारे अपने टीचिंग एक्सपीरियंस के हिसाब से which is more than 13 plus years, जो हमें इंपॉर्टेंट एंड सिग्निफिकेंट टॉपिक लगते हैं और जिसको लेकर के हमें पता है कि जनरली स्टूडेंट इस टॉपिक में जो है थोड़ा रिवीजन में दिक्कत महसूस करता है, इधर because topic लेंदी है या उसमें इंटरलिंकेजेस बहुत है, तो वो हम अपने एक्सपीरियंस के बेस पर जो होगा जो टॉपिक्स हमें लगते हैं वो हम आपके साथ यहां पर डिस्कस करेंगे। सर क्या आप उस टॉपिक की हमें लिस्ट दे सकते हैं? दे सकता हूं, लेकिन आज नहीं दूंगा, इस लेक्चर में नहीं दूंगा, in due course of time जो होगा आपको डिस्क्लोज करूंगा। वैसे मेरा एक सिंपल सा थॉट प्रोसेस इन लेक्चर्स के पीछे ये है कि आप लोगों की रिवीजन को मैं फैसिलिटेट कर सकूं, आप जहां जनरली दिक्कत में आते हैं वो दिक्कत मैं दूर कर सकूं। तो आप लोग एक काम ये भी कर सकते हैं, जब आप लेक्चर सुने तो लेक्चर्स के नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे जिन टॉपिक्स में डिफिकल्टी महसूस करते हैं आप वो मेंशन कर सकते हैं। I will try to consider the maximum request to the extent possible. ठीक है जी। इसके अलावा काफी हद तक मेरे नंबर ऑफ टॉपिक्स की कवरेज जो होगी वो इस बात के ऊपर डिपेंड करेगी कि इन लेक्चर्स को कितने लोगों के द्वारा लाइक एंड सब्सक्राइब किया जा रहा है, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब करना ही बेसिकली हमारे लिए फीडबैक होता है। डिपेंडिंग अपॉन that हम अपने एफर्ट्स जो होंगे वो आप लोगों के लिए बढ़ाएंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि इन रिविजनरी लेक्चर्स के लिए हम रिसोर्स मटेरियल जो होगा वो क्या यूज करेंगे। तो इन रिविजनरी लेक्चर्स के लिए जो रिसोर्स मटेरियल हम यूज करेंगे वो हमारा अपना क्वेश्चन बैंक जो है उसको हम बेस मटेरियल के तौर पर जो होगा वो यूज करेंगे। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा क्वेश्चन बैंक जो है वो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव होता है। इसमें हमने पास्ट एग्जामिनेशन के सभी क्वेश्चन, आईसीआई के स्टडी मटेरियल के सभी क्वेश्चन, आरटीपी के क्वेश्चन, मॉक टेस्ट पेपर के क्वेश्चन एंड स्पेशली जो लेटेस्ट अमेंडमेंट है उन अमेंडमेंट्स के ऊपर न्यूली ड्राफ्टेड क्वेश्चन जो है वो सभी कवर करके दिए हैं। It is very comprehensive, no doubt number of pages इस वजह से होंगे ज्यादा होंगे, क्योंकि अगर आप सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे तो पेजेस तो बढ़ेंगे ही। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, कुछ स्टूडेंट्स हमको साथ में ये फीडबैक देते थे, सर आपका question bank this is just awesome, इससे बाहर कुछ नहीं आता, बट सर इसमें क्वेश्चंस बहुत ज्यादा है और कई बार ऐसा होता है कि हम जब लास्ट मिनट पर प्रिपरेशन करते हैं तो हमारा टाइम हमें अलाउ नहीं करता कि हम इतने सारे क्वेश्चंस, इतने सारे पेजेस जो हैं वो पढ़ सके। तो उसके एंगल से सर कुछ आप सोचिए। तो उन लोगों के बेसिस पर बेटा अब हमने एक नया काम ये किया है, इस बार हमने अपना क्वेश्चन बैंक जो है वो दो फॉर्मेट में रिलीज किया है। एक है हमारा कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक जिसको हम हमेशा से रिलीज करते आए हैं, जिसमें हम हर तरीके का क्वेश्चन जो है वो डालते हैं, लीविंग नो स्कोप कि इस क्वेश्चन बैंक से बाहर कुछ आए। एक हमने दूसरा abridged version of question bank भी इस बार रिलीज किया है। जो abridged version of question bank है उसमें क्या है, उसमें हमने क्या किया बेटा, इस कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक में से कुछ क्वेश्चन जो है वो हमने डिलीट कर दिए हैं। जो क्वेश्चंस बिल्कुल ही बेसिक लेवल के थे वो डिलीट कर दिए। कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ऐसे थे जो सेम कंसेप्ट के ऊपर थे, जैसे लाइक यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी, उसको लेकर के जितने भी क्वेश्चंस आ रखे थे हमने कॉम्प्रिहेंसिव में सारे डाल रखे थे, बट हमें ये लगा जिनके पास टाइम नहीं है उनके लिए एक ही कंसेप्ट के ऊपर 10 क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है, तो हमने एक कंसेप्ट के ऊपर एक या दो क्वेश्चन ही अपने एवरेज क्वेश्चन बैंक में जो है वो अब की बार रखा है। तो उस प्रयास से हम क्वेश्चन बैंक को कुछ एक्सटेंट तक जो है वो रिड्यूस कर पाए हैं। So I would like to repeat, अब की बार हमारे पास क्वेश्चन बैंक के दो वर्जन है। एक है कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक जो हर बार की तरह कॉम्प्रिहेंसिव होता है जिसमें सब कुछ होता है, एंड दूसरा हमारे पास है एवरेज क्वेश्चन बैंक जिसमें हमने कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक के कुछ क्वेश्चन जो हैं वो डिलीट कर दिए हैं, रिपीटिव क्वेश्चंस एंड वो क्वेश्चंस जो कि बिल्कुल बेसिक लेवल के थे जिसमें कुछ खास प्रयास की जरूरत ही नहीं है। तो अब आपको जैसा समय आपकी इजाजत दे उसके हिसाब से आप उन दोनों क्वेश्चन बैंक में से जो सूट करे उसको आप यूज कर सकते हैं। But so far as my revision is concern, मैं रिवीजन के लिए जो है वो अपना कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक जो होगा वो बेस बनाऊंगा। आई होप ये बातें आपको क्लियर है।